वलकुम बाग टू जागो लहूर जशे रहें किस तरह से त्टुजिंस के अंदर यूथ के अंदर सोशल रिस्पोंसिबिलिटी को उजागर किया जाया इस पे किस पर से वॉकिंग होनी चाहिए इस पे हम डिसकसिन करें लेकिन इसके साथidas जनाव हमें आपकी इंपूट की भी बहुत जादा जरूर होती है आप अपने इंपूट इसना से दे सकते हैं कि आप कॉल कर सकते हैं हमाय नम्र आपकी टीवी स्क्रीन पर है आप कॉल करें जो गेस्ट हैं से बात करना चाहें कोई बात बताना चाहें you are more than welcome अच्छा बलाल अ जैसे हमने घर की बात की मुआशे का सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट हमारा घर है वहां पर उनको आप जरूर चीजे मैं फिर कह रहा हूं कि 10 लाग से ज्यादा बच्चा आपके पास एक इस सिटी में सिफ स्कूल लेवल के अपर जहां बैठा हो आप उसे एजुकेशन के साथ उसकी एक डिलेशन डिवलिप करें कि उसने उसको पूछना चीजों में अगर आप उसके ग्रेडिंग मार्क्स रख दें अपने फाइनल एक्जाम्स के साथ एक बच्चा हर ग्रेड क्लास में अगर एक पौदा भी लगाए तो आपको 10 सालों में 10 करोड पौदे इस श कि अंज्मेंदारी कि एक पौदा जिसे आप जिलिएं घृज गुष्ट जाकए जाकर पूछें कि उसने इस माश्य जहाँ वो शेहर में रहता है एक पौदा भी लगाया हो तो अपनी सोचल रिस्पोंसिबिलिटी जो इन्वार्मेंट से उसकी सोचल रिस्पोंसिबिलिट होती है, accidents, problems होती है, क्या आपने किसी को माफ किया, क्या आपने किसी को ignore किया, आप एक क्यों नहीं पूछ रहे हैं, लिटरली ये इतना बड़ा अलमी है हमारे मौशरे का, जो एक सहत मन मौशरे के अंदर आपको चीजें बच्चों के साथ शेयर करनी है, वो हमारी बहस हमारी तो आपको अपने environment के responsibility से शुरू करके उसको घर के अंदर से बाहर दे जा रहा है, वो जो traffic rules, वो जो मार्शर में लोगों से मिल रहा है, वो जो रवये हैं, क्या वो उन चीजों के ओपर भी अपने responsibility का किसी किसम का भी को मौशरा कर बारा है, कोई sense of responsibility इस बारे में आप उस स्मार्शर को लगाना है, आपको resources कंजूम कम level पर करने है, future generation के लिए आपको रखने है, आपको जब roads पर जाना है तो आपको उन rules की violation नहीं करनी है, आपको इन चीजों को उसका basic हिसा बनाने के लिए और एक framework उसे चाहिए होगा, यह schools के अंदर SSR book launch होनी चाहिए, जहां व पर स्पेंसर, क्यों जब 30,000 पर आपके अच्छे स्कूल की अगर आप मेरा अपना बिटा क्लास 7 में है, हम जब उसका साल बाद नहीं क्लास के लिए bag और station लेने जा रहे होते हैं, मेरा खैल है 18-20,000 एक बच्चे के पर cost आती है, यह सब जो अच्छे स्कूल से हैं, उनको आप बच्चे को जस्टर देते हैं कि एक बच्चे के लिए और मैं आपके लिए यह आप डिजर्विंग अपने स्कूल के गाड के बच्चे को दे दो, किसी ऐसे नीडी को दे दो, हम क्यों इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बना आ पा रहे हैं, तो आप उसे हर जग को अपना नॉलेज पैसा ताकत किसके साथ मौशरा करेगा, अगर आप यह चीज सिखाएंगी और आम केते हैं डोंट शिर्प इनिवान, यह आपका लॉंच बॉक्स है, यह आप कोई खाना है, अगर यह ट्रेनिंग घर से उसे मिल रही है तो आप बाहर के सिख्चे करेंग कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमारे मौशरे में बहुत ज्यादा फाइकलोजिकल इस्यूस क्रियेट कर रही हैं और वो जनरेट हो रही हैं स्टूडेंट्स के धर्मयान बुलिंग से, बिंग पार्ट ऑफ युनिवर्सटी, आप बिन उब्सर्विंग के मेरे पास पेशेंट् बड़ती जा रही है, different issues, mental issues that students are facing nowadays due to bullying Since I am a practicing psychologist as well, बहुत सारे जो students हैं वो एक दूसरे को bully करते हैं जिसकी वजा से उनके अंदर psychological issues generate होते हैं Since I am a practicing psychologist as well यह रुजान आजकल बहुत जादा भैलता चला जा रहा है कि students gangs की form में किसी एक student को target कर लेते हैं और उसको bully करते हैं Bullying क्या होता है, वो एक ऐसा way है जिसमें आप ना चाहते हुए किसी को target कर रहे होते हैं उसके उपर कोई negative comments pass कर रहे होते हैं और वो एक ऐसा psychological effect आपके ओपर डाल रहा होता है and it can damage the whole personality of the person for the whole life और यह ना सिर्फ universities में है, यह school के जमाने से शुरू होता है और यह छोटे बच्चों से होते होते यह universities तक आगे है और आशा इसकी वज़व से बहुत सारे बच्चों में confidence और इन सब चीज़े भी लागते है यह आपके self confidence की धजियां उड़ा देता है और इसके पहले short term effects होते है और फिर इसके long term effects होते है Short term effects में क्या होता है जी कि आप school avoid करना शुरू करतेते हैं आप social isolation में चले जाते हैं आप की classroom के अंदर attendance और concentration level बिलकुल गर जाता है social anxiety disorder होना शुरू हो जाता है depression में चले जाते हैं panic attacks होने शुरू हो जाते हैं बच्चे को और long term के अंदर तो आपकी personality बिलकुली damage हो जाती है depression और आप through out your self esteem is zero और एक नौर्वे की university ने एक longitudinal study की थी उन बच्चों के ओपर जिनको school में university में bully का शिकार किया था वो बच्चे जो bully के victims थे वो आने वाली life में anti social personality disorder का शिकार हुए और वो खुद ऐसे ऐसे जराइम में मुलविस हुए कि उन्होंने खुद आने वाले time में वो कुछ किया जो वो बच्चपन में सहते आये थे और उन्होंने फिर वो अपने से नीचे जो जिन पर उनका जोर चलता था उनके ओपर उनने वो कुछ किया तो इस विश्यस साइकल तो मेरे ख्याल से स्टूडेंस की यह सोशल रिस्पॉंसिबिलिटी है कि जहां पर वो देखें कि कोई बुली हो रहा है तो दे शुड रेस वोईस और वहीं पर रिपोर्ट करें और दे शुड प्रोटक्ट तव विक्तम ओवर तेर क्योंकि यह एक साइकलोजिकल डिसॉर्डर को जनन दे रहा है मेरे पास इस ताइम बे तहाशा पेशन सारे आशा इसकी बड़ी वज़ा यह वी कि आजकल हमारी जो मेंटल हेल्थ है चाहे वो छोटा बच्चा है चाहे वो मिजल एज की है चाहे वो बड़ी एज की लोग है मि 농а केरящ हमारा फोकस ही नहीं है हम से फेजिकल हल अखते हैं और यह हम हया तो इंपने पर्याम कहते है और मेरे खाल में it's a social platform और मैं आपके चैनल के वसातत से यह कहना चाहूंगी कि स्कूल की management को इसके अंदर पोक करना चाहिए और उन बच्चियों के बच्चों के गैंक को identify करना चाहिए बच्चों को बुली का निशाना बनाते हैं उनकी self-esteem की धजियां उड़ाते हैं मेरे पास जन दन पहले एक 7th grade की बच्ची आई जिसने चुहे मार गोलियां था लिए थी क्यूंकि उसको बुली हो थी फिजिकल अपेरेंस को इतना टागेट करते थे जस्ट बिकर्ज शी वाज़ाविंग दाख को प्लेक्षिन इसलाम लेकुम् वालत लेकुम् मैं ठीक हूँ सणाब बताएं अचा मैं आप लोगबात कर रहे हैं बच्रों के मेंटल हल्थ के बारे में तु मैंटल हल्थ उनकी से टोरी आज च्छ पर सोशल मेडिया तो ना ही तो सी आप्ति टीज तरह जाते हैं तो इसमें बच्चों जी भीटरी कैसे लाही जा सकते हैं कि आप अच्छी पर अच्छी उनकी ग्रूमिंग भी हो तुक हो गया थाइक्त क्यू अच्छी जवाब लेते हैं नेख्स को इंच शी यास्मीन असलाम अलेकॉं वालीकॉम्साब यास्मीन क्या कहना चाहेंगी पर अगर को सब्सक्राइब जैसे amen की को गार ही को यास्मीन अब आप को जबाते हैं यास्मीन अभी आपको जब तांके यू सो मुच मैँ भावआ देग कॉम परिकास पहली कॉलर सोचल मीडिया का इस्तमाल और नो डाउट इसे बहुत सारी चीजें हमारे माइंसेट को बदलती भी है कुछ डिस्टरॉब ही करते हैं जाद दर लोग बचे कंपारिजन के चक्कर में डिस्टरॉब रहते हैं लिस्टर वैसे होते हैं हम एक बात करते हैं दूसरे फोड़र कोमेश़ नियुकर करते हैं दूनिया हमेशा बैलनस के ऊपर बनी ही है दिन तो रात और ओरत वरत तो मर्स बैलनस को आवका इग्नोर नहीं कर सकते लिए यूथे रोशनी होगी तो अंधेरा चट जाएगा, अंधेरा क्यों होगा जब रोशनी नहीं होगी, सोशल मीडिया तब है, जब आप सोशल एक्षिन प्रोजेक्स बच्चों को नहीं दे रहे हैं, जितनी यूथ से हम लोग हर महीने आपको जो मैंने बताया है, मुझे तो वह यूथ बहुत दिफरेंट मिलती है जो हम जब यह बात करते हैं कि सोशल मीडिया, सोशल मीडिया आप जिन्दगी का पार्ट और साल है, मॉबाइल फॉन जिन्दगी का पार्ट और साल है, क्विस्टिन अफ टोड़े जिरा इस नॉट जिए इस इस विज़े से खराब हो गई, यह क्यों है, यह अब है, यह तो अब है, इसको यूज कैसे करना है, उस पर आप इसको अपनी जिन्दगी से निकाल दें, कर आप क्या सकते हैं, आप इसके ओपर अच्छी सोशल रिस्पॉंसिबल प्रोग्राम्स वहां पर आप इंट्रोडूस करवाएं, हेल्दी टॉक और बार-बार करते हैं, प्लीज बेरी रिक्वेस्ट है, स्कूल, कॉलेज, सोशल रिस्पॉंसिबलिटी प्रोग्राम्स लाँच करें, आप तो दुनिया में सची यूथ का ही नहीं मिलेगी, हमारे पास 500 वॉलेंटियर्स जो काम करता है, हमने इनकी वज़ा से फाइदा स् कियों स्कूल के अंदर 10% नहीं हैं पासिंग माक्स के अंदर वह पर्सेंटेज कि आपने सोशली क्या आपने रिस्पॉंसिबिलिटी प्लेटियाब क्यों ही स्कूल के अंदर सोशली रिसंबल चैंपिन्स रिक्ष्ज कर वाते हैं, इसके लिए बचा काम करें, जब आप उस उल लूए है सब्सक्राइब कर लान ऐसे तो अब उसे देखें और मैंने बताना चाहता है तो ठीक हो जाएंगे, जादा मेडिसन खाएंगे तो अमर जाएंगे तो अबिएसली, balance and moderation is the key हमारी caller थी एक यासमी, इनों ने कहा कि एक बच्चा ओल्रीडी बहुत सारी चीजों में जो कहलें बेहतर है, उसको मजीद किस तरह से पालिश किया जा जाया, आईशा? That's really good, कि अगर वो बहुत बहुत है, लेकिन there is never a limit, there is always a room for improvement, अगर वो अभी आपकी नजर में बहुत है, तो उसको मजीद बहुतर किया जा सकता है, उसको encourage करें, उसको motivate करें और अगर वो अपनी pocket money में से थोड़ा सा एक amount निकाल के किसी गरीब के लिए dedicate कर रहा है, तो मेरे ख्याल से उसकी pocket money को थोड़ा सा increase कर दिया जाए, so that he should have certain more room for his own self as well, और आइस्ता इस्ता उसको देख के, उसको role model बना के, और उसको different examples दी जाएं, तो इसको हम अपनी language में modeling कहते हैं, और वो modeling ताके उसको देखा देखी और लोग करें, ऐसा ना हो कि उस बच्चे की सारी pocket money सिरफ गरीबों में चली जाए और और बच्चे उसको देखके कहें कि इस बचारे के तो अपने लिए कुछ बचाई नहीं है, तो उसको एक ऐसा role model बनाएं कि उसको moderation के साथ उसको balance किया जाये ताके और लोग भी उसको देखके fascinate हो और बाकी बच्चे भी इस अच्छी social responsibility का एक path बनाएं अच्छा आईशा भी जैसे बलाल बात करते है, social media को मैं अपनी जिंदगी से निकाल नहीं सकते हैं, बहुत सारी positive इसके aspects है, negativity भी है, it depends how you use it बिल्कुल, basically उसके लिए awareness, awareness की बात करें, parents, teacher, सारा कुछ चलता है, लेकिन check-in balance भी साथ-सथ बहुत जबूरी होता है, हम अपने बच्चे को बिल्कुल इसके रह्मो करम पे छोड़ देते हैं, gadgets के, phones के, जिसकी फच्चा से भी बहुत सारी negativity उम में transfer होती है देखे, actually, हमें अपने बच्चे को एक सही और गलत का फरक बताना होता है, ठीक है, आप ने उसको अच्छे और बुरे की तमीज सिखानी है, उसके बाद आपने कहना है के फैसला तुम्हारे हाथ में है, अब मेरे अपने बच्चे भी, माशाला, इस स्टेज के ओपर हैं, क तो में रखानी है, तो मैं उसको दोनों चीज का फरक बताती हूं, मैं ये नहीं कहती है, तुम ने ये चीज नहीं करनी, ये इनसान की एक फित्रत है लाँनिया की तरफ से कि जब हम किसी चीज के उपर लगा देते हैं, तो इंसान वो उसके अंदर ढूंडता है कि मैं ने तो माप आप सम्टाइम्स क्या करते हैं कि वो कहते हैं कि ये काम नहीं करना तो एकदम उसके अंदर आपको फैसीनिशन नजरानी शुरू हो अब आप डिसेशन करें ठीक हो गया बलाल यही बात आपके लिए हर बच्छे को बताना समझाना रिस्पांशिवस के लिए खुद अवेर होना भी बहुत ज्यादा ज़रूरी है इस सवाले से जो आईशा ने बात की इसके वाले साथ बिल्कुल बहुत ज़रूरी है मेरे खाल अब तो उसके सामने पूरी दुनिया इस वक्त वहम थे चीजों में के हमें नहीं आईडिया था जब तक एक खास अब भी अपने बेडरूर नहीं लेते थे जा कर आप तो इसे घर बैटे अपने बेडरूं के अवर चीज से अपने मॉबाइल फुनिया उसके प्र पूरी भी और गिकर करना किए ओरुल झाया होजा de को आप अपने एक्णक रिस्पांसिबले हो। आप अपनी जो्ता पात के रिस्पांसिबलो आप अपनी थिंकिंग प्रोसस के रिस्पांसिबलोगोगी तबरून प्रों से यह चीजि वाए लिटे कि बच्चों की जो mental health को polish करने के लिए क्या एक्दमात करने चाहिए और इसके इलावा जिनकी self-esteem को कैसे बढ़ाया जा सकता है ठीक हो गया, thank you so much for calling Mrs. Mansoor अभी मैं आपको बारी बारी दोनों से इसी बात का जवाब देती हूँ आईशा, आप इनके सवाल का जवाब दे भी हम बलाग सुझाए बच्चे की self-esteem के ऊपर तो बच्पन से काम होना चाहिए ठीक है, बच्चे की self-esteem एक दिन में हम उसकी एक दम बूस्ट नहीं कर सकते self-esteem क्या है your own image in your own self और वो कैसे बिल्ड होगा जब आप उसको चोटी चोटी चीजों के ऊपर appreciate करेंगे, उसको praise करेंगे, उसको decisions के अंदर involve करेंगे माबाप बास दफ़ा चोटी चोटी चीजों के ऊपर बच्चों को dominate कर देते हैं for example, आप उसको बजार लेकर गए हैं और उसने काया मुझे यह नहीं यह कपड़ा पसांदा नहीं तुम्हें यही लेना है तो उसकी तो self-esteem रह गई ना वहीं पे के बही मुझे पसंद तो यह red color था माने मुझे blue ले दिया तो यह चोटी चोटी चीज़े एक जिससे आपके अंदर confidence बिल्ड होता है और आपकी self-esteem boost की इस तरीके से होती है और आपकी self-esteem आइस्ता आइस्ता बिल्ड होते हैं जब आप school में जाते हैं तो फिर आप अपने decisions लेना शुरू करते हैं और फिर teacher की नज़र फिर class fellows की नज़र आइस्ता आइस्ता वो self-esteem घर से शुरू होती है फिर society में होते होते आगे तक जाती है और अगर माही कहना शुरू करते तू तो है yesi तू तो काली है तूने बाहर जाके क्या कर रहे हैं मैंने बहुत-बहुत ordinary शेकल की लड़कियों की self-esteem बहुत high देखी है और बहुत जिसको कहते है हसीन लड़कियों की self-esteem zero देखी है वो क्यों क्योंके घर से ही उनकी self-esteem develop यह उनकी ऐसे होती है बिल्कुल इसे वाले से आप क्या comment करें बिल्कुल इसमें बड़ी खुबसूरत बात है कि mental health की जो ने बात की this is the key part और वो कैसे ठीक होगा जैसे मैं की बात को मैं आगे बढ़ाना चाहूंगा बच्चे के अंदर हमेशा रेली डुटीन के अदर कुछ अच्छे जेस्टर्स जरूर होते हैं आपको उन जेस्टर्स को जरूर अप्रिशेट करना है माँ पर बच्चा तीन साल से साथ साल की एज में यह सब्जेक्ट इंका तो ज्यादा confidence और ट्रस्ट ले रहा होता आप को दिन में 20 पर 25 मरतबह करें कि तुम्हें एक अच्छे इनसान बनता नगर आ रहा होगा आप च्छे इनसान को कहना शूरू करते हैं जब अब ले Бल टेस्ट आप इसे बल कर रहे हैं और अगर आप उसे लेबल करें कि तुम आफे नहीं जयसे नों और जो टुम ऐसे नहीं के ढ़ब तुम गलत हो तुम जालों इसे तरह समझाओं धैली रूटीन कर रहा होता है उसे सब के सामने प्रेस करें गार सिंदगी के अंदर को अधियर के अ ruled By दे तरह के यहां इसर अंतर वाषों बने इसे H nick तो तीन तरीके से डिवलप होता है, mentally, spiritually and physically, तो तीन हो हमने करते हैं आपका भी आज की healthy discussion का purpose यही था कि बहुत सारी लोग अवेर हो सके चाहिए वो parents है, youth है कि आपका society में बहुत इंपॉर्टन रोल है, आपकी contribution से बहुत सारी चीजे में अच्छे नोट पर हम आपसे इजाज़त लेंगे, इन साल आपसे हमारी मुलाकात होगी कल, feedback के लिए हमा कर दो आपसे हमारी मुलाकात हो ऑापसे हमारी मुलाकात होगी का इंप।